आप ज़्यादा अच्छा अर्न करके तो ज़्यादा अच्छे पैसे जो हैं वो अपने घर वालों को सपोर्ट कर सकते हैं या आप अच्छी सेविंग कर सकते हैं। Hi guys, welcome back to my channel. I am Shabana Jacob. आज बेसिकली मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट वीज़ा की एक अपडेट लेकर आई हूँ। बेसिकली ये वीज़ा उन लोगों के लिए है कि जिनके जो आ, मालिकान है या एम्प्लॉयर है वो UK में सेटल्ड हैं और अगर आप उनके घर पे काम करते थे as a cleaner, as a nanny, baby sitter, cook, driving, तो आप जो है अब उनके साथ जो है UK भी जा सकते हैं और वहाँ पे भी आप ये काम अपना कंटिन्यू कर सकते हैं। बेसिकली मैं इस वीज़ा को इसलिए भी इम्पोर्टेंट समझूंगी क्योंकि यहाँ पे UK में आप किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आपने कोई, वैसे तो अभी तक यहाँ पे ट्रेंड बहुत कम है कि लोग अपने Domestic Worker रखें क्योंकि यहाँ पे इतना ज़्यादा आप इतना ट्रस्ट नहीं कर सकते जल्दी। तो ये होता है कि अगर आपका जो ट्रस्टवर्दी ऑलरेडी आपके घर में काम करता होगा तो डेफिनेटली अगर वही यहाँ भी आके आपके घर में काम करेगा तो ये बहुत अच्छी बात होगी क्योंकि आप उसको एक अरसे से जानते हैं। तो ये बेसिकली वीज़ा उन लोगों के लिए है जो छः महीने जो ये प्रूफ कर सकते हैं कि वो छः महीने घर से बाहर रहते हैं UK में या छः महीने वो UK में रहते हैं और उनके घर की देखभाल करने वाला कोई नहीं है, तो वो इस चीज़ को अपने कंट्री से जो है वो अपना एक Domestic Worker या एक हेल्पर मंगवा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर जिन लोगों ने ये चीज़ अप्लाई करनी है या जो को ये बुलाना है तो वो बेसिकली उन लोगों को बुला सकते हैं जो कि 19 इयर्स से ज़्यादा उनकी एज होनी चाहिए और एक साल का मिनिमम जो है वो प्रूफ होना चाहिए कि जो है वो आप उनके घर में काम करते रहे हैं। इसी तरह से पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए और ये बेसिकली सिक्स मंथ्स का एक टाइम पीरियड होगा जिसमें आपको फुल एम्प्लॉयमेंट मिलेगी और फुल एम्प्लॉयमेंट का मतलब है कि फुल टाइम आपको एक आवर्स मिलेंगे, राइट। इसके अलावा जो भी यहाँ पे रूल्स हैं एम्प्लॉयमेंट के, इसके अलावा जो minimum wage है वो आपको मिलेगी। और यहाँ पे कंडीशन ये होगी कि अगर आप यहाँ पे आके अपने एम्प्लॉयर के साथ Domestic Worker हैं या डोमेस्टिक वर्किंग करते हैं तो आप किसी और के साथ यहाँ पे कोई और जॉब नहीं कर सकते, क्योंकि जब आप फुल टाइम यहाँ पे जॉब करते हैं तो फिर आप यहाँ पे कोई और जॉब नहीं कर सकते हैं, राइट। तो ये चीज़ें बेसिकली हेल्प करेंगी आपको यहाँ पे ग्रो करने के लिए, यहाँ पे एक डिफरेंट लाइफ देखने के लिए, और आपके एम्प्लॉयर को भी तसल्ली हो जाएगी कि आपकी उनके घर की जो टेक केयर करने वाला है वो ट्रस्टवर्दी है। अच्छा, जो Domestic Worker होगा वो यहाँ पे जब आएगा तो उसके लिए ये मैंडेटरी होगा कि वो यहाँ पे अपने एम्प्लॉयर के साथ ही जो है वो ट्रैवल करे, ठीक है। और उसको ये प्रूव भी करना होगा कि अगर वो दूसरा जो ड्यूरिंग ट्रिप जो है वो अपना सर्वाइवल कर सकता है, अपने अपना गुजारा कर सकता है। तो इसके लिए जो है वो उनको अपने सिक्स मंथ्स के जो है वो बैंक स्टेटमेंट शो करनी होगी कि आपके पास इतने पैसे आते हैं और रेगुलर बेसिस पे आप अर्न कर रहे हैं, तो आप अपने आप को ट्रिप के दौरान जो है वो सपोर्ट फाइनेंशियली कर सकते हैं। यहाँ पे आपका जो एम्प्लॉयर है वो आपको प्रॉपर रेजिडेंस देगा, ठीक है, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा और हर तरह की जो इंश्योरेंस वगैरह है वो आपकी पे करेगा, ताकि जब डेफिनेटली आप उनके घर की टेक केयर कर रहे हैं तो कुछ क्राइटेरियाज भी होते हैं। मैं सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन लिंक में, अगर कोई चीज़ें मिस भी हो गई हैं और या एडिशनली अगर कुछ रिक्वायरमेंट्स चाहिए तो वो मैं आपको लिंक में जो है वो शेयर कर दूंगी ताकि आप उसको देखें और उसको प्रॉपरली जो है वो फॉलो कर सकें। अच्छा, मैं ये समझती हूँ कि ये एक Domestic Worker के लिए ना एक बहुत अच्छा चांस होगा UK एक्सप्लोर करने के लिए। ऑल्दो वीज़ा की ड्यूरेशन कम है, लेकिन यहाँ पे एटलीस्ट आप ज़्यादा अच्छा अर्न करके तो ज़्यादा अच्छे पैसे जो हैं वो अपने घर वालों को सपोर्ट कर सकते हैं या आप अच्छी सेविंग कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपके करंट जो अ, अ, मुल्क है उसकी करेंसी डेफिनेटली अगर कम है तो पाउंड का और अपनी करेंसी का अगर आप मैच करें तो आप अच्छा खासा उसको सपोर्ट कर सकते हैं। Let's suppose अगर मैं पाकिस्तान का कंपैरिजन करूं तो इसमें अच्छी खासी सपोर्ट हो सकती है। तो छः महीनों में अगर आप अपने घर को अच्छा सपोर्ट कर सकते हैं तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। अच्छा, इसमें जो है वो एम्प्लॉयर को थोड़ा-सा ज़्यादा रोल प्ले करना पड़ेगा क्योंकि वो आपको जो है वो मंगवा रहे हैं अ, अपने कंट्री से काम करने के लिए, तो इसमें सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी होगी और यहाँ पे एम्प्लॉयर जो है वो सिक्स थर्टी सेवन पाउंड जो है वो आपके लिए पे करेंगे। इसके अलावा वो पूरी अ, आपका रेजिडेंस वगैरह, आपको रेजिडेंस परमिट मिलेगा। तो इस तरह वो शो करवे करवाएंगे कि आप उनके घर में रहने वाले हैं और ये सारे काम आप करने वाले हैं। आपको प्रॉपर एक कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा कि आप इस इस तरह एज अ एम्प्लॉय यहाँ पे आ रहे हैं और ये ये काम आप करेंगे या बेबी सिटिंग करेंगे, नैनी करेंगे या फिर आप कुक वगैरह या ड्राइविंग वगैरह करेंगे। तो इस चीज़ को कंप्लीट वो है जो है वो इंश्योर करेंगे और आपको जो minimum wage जिसके आप एलिजिबल होंगे उसका एक प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट होगा। अच्छा, बेसिकली यहाँ पे इंग्लिश रिक्वायरमेंट्स ये होंगी कि जो बेसिक होंगी, reading, writing, speaking and listening. यहाँ पे इतना ज़्यादा वो टफ वाला इशू नहीं है। जस्ट आपकी जो इंग्लिश लैंग्वेज है वो अब बी वन के इक्विवेलेंट होनी चाहिए। और इसके अलावा जो है अगर आपकी कॉन्ट्रैक्ट एंड होता है तो आपको प्रॉपर एक कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा कि अब आपका एक, एक नोटिस दिया जाएगा कि अब आपका जो है वो कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो रहा है। इसके अलावा आपका जो एम्प्लॉयर है वो आपको ज़्यादा आवर्स करने पे फोर्स भी नहीं कर सकता। जितने आवर्स आपके जो है वो उसमें कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन है आपको उतने ही आवर्स करने होंगे, तो आपको ओवरबर्डन जो है वो बिल्कुल नहीं किया जाएगा।
तो गाइस ये थी मेरी छोटी सी अपडेट। इसकी तमाम डिटेल्स जो है मैं लिंक वगैरह शेयर कर देती हूँ, इसको आप प्रॉपरली चेक करें। और अगर आपका UK आने का प्लान है तो आप इस तरीके से भी कुछ अरसा के लिए UK आ सकते हैं। और इसमें एक टिप ये भी है कि अगर आप as a employer, as a domestic worker घर किसी के घर में आते हैं या अपने किसी रिलेटिव को ये कहते हैं कि ये वाला वीज़ा आपका अपडेट कर दिया जाए या इस तरह से आप UK आ सकते हैं, तो एक तरह से आपका विजिट भी हो जाएगा, यहाँ की लाइफ का आपको आइडिया भी हो जाएगा और आपको एक बेसिक जो है वो सपोर्ट भी मिल जाएगी अपने घर को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए। So guys, thank you so much for watching my video. Take care, bye bye.